ओम श्री परमात्मने नमः। कृष्ण यजुर्वेदीय गर्भोपनिषद। गर्भ की उत्पत्ति एवं वृद्धि के प्रकार। ओम। शरीर पंचात्मक पाँचों में वर्तमान, छह आश्रयों वाला, छह गुणों के योग से युक्त, सात धातुओं से निर्मित, तीन मलों से दूषित, दो योनियों से युक्त तथा चार प्रकार के आहार से पोषित होता है। पंचात्मक कैसे है? पृथ्वी, जल, तेज, वायु, आकाश, इनसे रचा हुआ होने के कारण शरीर पंचात्मक है। इस शरीर में पृथ्वी क्या है, जल क्या है, तेज क्या है, वायु क्या है और आकाश क्या है? इस शरीर में जो कठिन तत्व है वह पृथ्वी है, जो द्रव्य है वह जल है, जो उष्ण है वह तेज है, जो संचार करता है वह वायु है, जो छिद्र है वह आकाश कहलाता है। इनमें पृथ्वी धारण करती है, जल एकत्रित करता है, तेज प्रकाशित करता है, वायु अवयवों को यथास्थान रखता है, आकाश अवकाश प्रदान करता है। इसके अतिरिक्त श्रोत्र शब्द को ग्रहण करने में, त्वचा स्पर्श करने में, नेत्र रूप ग्रहण करने में, जिह्वा रस का आस्वादन करने में, नासिका सूंघने में, उपस्थ आनंद लेने में तथा पायु मल उत्सर्ग के कार्यों में लगा रहता है। जीव बुद्धि द्वारा ज्ञान प्राप्त करता है, मन के द्वारा संकल्प करता है, वाक इंद्रियों से बोलता है। शरीर छह आश्रयों वाला कैसे है? इसलिए कि वह मधुर, अमल, लवण, तिक्त, कटु और कषाय इन छह रसों का आस्वादन करता है। षड्ज, ऋषभ, गांधार, मध्यम, पंचम, धैवत और निषाद ये सप्त स्वर तथा इष्ट, अनिष्ट और प्राण धानकारक प्रणव आदि शब्द मिलाकर दस प्रकार के शब्द स्वर होते हैं। शुक्ल, रक्त, कृष्ण, धूम्र, पित्त, कपिल और पांडुर ये सप्त रूप रंग हैं। सात धातुओं से निर्मित कैसे है? जब देवदत्त नामक व्यक्ति को द्रव्य आदि भोग विषय जुड़ते हैं, तब उनके परस्पर अनुकूल होने के कारण षट रस पदार्थ प्राप्त होते हैं, जिनसे रस बनता है। रस से रुधिर, रुधिर से मांस, मांस से मेद, मेद से स्नायु, स्नायु से अस्थि, अस्थि से मज्जा और मज्जा से शुक्र, ये सात धातुएँ उत्पन्न होती हैं। पुरुष के शुक्र और स्त्री के रक्त के संयोग से गर्भ का निर्माण होता है। ये सब धातुएँ हृदय में रहती हैं। हृदय में आंतराग्नि उत्पन्न होती है।
अग्नि स्थान में पित्त, पित्त के स्थान में वायु और वायु से हृदय का निर्माण सृजन क्रम से होता है। ये सब धातुएँ हृदय में रहती हैं। हृदय में अंतर अग्नि उत्पन्न होती है। अग्नि स्थान में पित्त, पित्त के स्थान में वायु और वायु से हृदय का निर्माण सृजन क्रम से होता है। ऋतु काल में सम्यक प्रकार से गर्भाधान होने पर एक रात्रि में शुक्र शोणित के संयोग से कलल बनता है। सात रात में बुदबुद बनता है। एक पक्ष में उसका पिंड स्थूल आकार बनता है। वह एक मास में कठिन होता है। दो महीने में वह सिर से युक्त होता है। तीन महीनों में पैर बनता है। पश्चात चौथे महीने गुल्फ, पैर की गुठियाँ, पेट तथा कटि प्रदेश तैयार हो जाते हैं। पाँचवें महीने पीठ की ऋण तैयार होती है। छठे महीने मुख, नासिका, नेत्र और श्रोत्र बन जाते हैं। सातवें महीने जीव से युक्त होता है। आठवें महीने सब लक्षणों से पूर्ण हो जाता है। पिता के शुक्र की अधिकता से पुत्र, माता के रुधिर की अधिकता से पुत्री तथा शुक्र और शोणित दोनों के तुल्य होने से नपुंसक संतान उत्पन्न होती है। व्याकुल चित्त होकर समागम करने से अंधी, कुबड़ी, खोड़ी तथा बौनी संतान उत्पन्न होती है। परस्पर वायु के संघर्ष से शुक्र दो भागों में बंटकर सूक्ष्म हो जाता है। उसमें युग्म जुड़वा संतान उत्पन्न होती है। पंचभूतात्मक शरीर के समर्थ स्वस्थ होने पर चेतना में पंच ज्ञानेन्द्रियात्मक बुद्धि होती है। उससे गंध, रस आदि के ज्ञान होते हैं। वह अविनाशी अक्षर ओमकार का चिंतन करता है। तब इस एक अक्षर को जानकर उसी चेतन के शरीर में आठ प्रकृतियाँ, प्रकृति, महत्त्व, अहंकार और पाँच तन्मात्राएँ तथा सोलह विकार, पाँच ज्ञानेन्द्रियाँ, पाँच कर्मेंद्रियाँ, पाँच स्थूल भूत तथा मन होते हैं। पश्चात माता का खाया हुआ अन्न एवं पिया हुआ जल नाड़ियों के सूत्रों द्वारा पहुँचाया जाकर गर्भस्थ शिशु के प्राणों को तृप्त करता है। तदंतर नवें महीने वह ज्ञानेंद्रिय आदि सभी लक्षणों से पूर्ण हो जाता है। तब वह पूर्व जन्म का स्मरण करता है। उसके शुभ अशुभ कर्म भी उसके सामने आ जाते हैं। तब जीव सोचने लगता है, मैंने सहस्त्रों पूर्व जन्मों को देखा, उनमें नाना प्रकार के भोजन किए, नाना प्रकार के नाना योनियों के स्तनों का पान किया। मैं बारंबार उत्पन्न हुआ, मृत्यु को प्राप्त हुआ। अपने परिवार वालों के लिए जो मैंने शुभाशुभ कर्म किए, उनको सोचकर मैं आज यहाँ अकेला दग्ध हो रहा हूँ। उनके भोगों को भोगने वाले तो चले गए, मैं यहाँ दुख के समुद्र में पड़ा कोई उपाय नहीं देख रहा हूँ।
यदि इस योनि से मैं छूट जाऊँगा, इस गर्भ के बाहर निकल गया तो अशुभ कर्मों का नाश करने वाले तथा मुक्ति रूप फल को प्रदान करने वाले महेश्वर के चरणों का आश्रय लूँगा। यदि मैं योनि से छूट जाऊँगा तो अशुभ कर्मों का नाश करने वाले और मुक्ति रूप फल प्रदान करने वाले भगवान नारायण की शरण ग्रहण करूँगा। यदि मैं योनि से छूट जाऊँगा तो अशुभ कर्मों का नाश करने वाले और मुक्ति रूप फल प्रदान करने वाले सांख्य योग का अभ्यास करूँगा। यदि मैं इस बार योनि से छूट गया तो मैं ब्रह्म का ध्यान करूँगा। पश्चात वह योनि द्वार को प्राप्त होकर योनि रूप यंत्र में दबाया जाकर बड़े कष्ट से जन्म ग्रहण करता है। बाहर निकलते ही वैष्णवी वायु माया के स्पर्श से वह अपने पिछले जन्म और मृत्युओं को भूल जाता है और शुभाशुभ कर्म भी उसके सामने से हट जाते हैं। देह पिंड का शरीर नाम कैसे होता है? इसलिए कि ज्ञानाग्नि, दर्शन अग्नि और जठराग्नि के रूप में अग्नि इसमें आश्रय लेता है। इनमें जठराग्नि वह है जो खाए, पिए, चाटे और चूसे हुए पदार्थों को पचाता है। दर्शन अग्नि वह है जो रूपों को दिखलाता है। ज्ञान अग्नि शुभाशुभ कर्मों को सामने खड़ा कर देता है। अग्नि के शरीर में तीन स्थान होते हैं। आहवनीय अग्नि मुख में रहता है, गार्हपत्य अग्नि उदर में रहता है और दक्षिणा अग्नि हृदय में रहता है। आत्मा यजमान है, मन ब्रह्मा है और लोभ आदि पशु हैं। धैर्य और संतोष दिशाएँ हैं। ज्ञानेन्द्रियाँ यज्ञ के पात्र हैं, कर्मेंद्रियाँ हवि होम करने की सामग्री है। सिर कपाल केश दर्भ है, मुख अंतर्वेदिका है, सिर चतुष्कपाल है, पार्श्व दंत पंक्तियाँ हैं, एक सौ सात मर्म स्थान हैं, एक सौ एक सौ सात अस्सी संधियाँ हैं, एक सौ नौ स्नायु है, सात सौ शिराएँ हैं, पाँच सौ मज्जाएँ हैं, तीन सौ साठ अस्थियाँ हैं, साढ़े चार करोड़ रोम हैं, आठ पल तोले हृदय है, द्वादश पल बारह तोला जिह्वा है, प्रहस्त मात्र एक सेर पित्त, आड़क मात्र ढाई सेर कफ, कुड़व मात्र पाव भर शुक्र तथा दो प्रहस्त दो सेर मेद है। इसके अतिरिक्त शरीर में आहार के परिमाण से मल मूत्र का परिमाण अनियमित होता है। यह पिप्पलाद ऋषि के द्वारा प्रकटित मोक्ष शास्त्र है। पिप्पलाद मोक्ष शास्त्र है। गर्भोपनिषद समाप्त। ओम शांति शांति शांति।